लब जिहाद वाला मामला है था, मैं बोला है इसके, बही गरीब लोगों की बीच में दी हो जाए प्रेम तो जिहाद हो गया, और इनके घर के बच्चे करते हैं, तो क्या होता है, फिर लब हो जाता है, आंधोलन क्या गरीब परवार के, मतब गरीब लोग ही इनके राजनीती ही खत्यार हैं, और इसके घर के बच्चे करते हैं, उसमें आंधोलन क्यों नहीं करते हैं, भारती जन्ता पाड़ी बड़े नेता की बेटी, साधी सुधा बेटी दूसरे घर में बैठी हुई है, एक मुसल्मान के घर में, उसमें आंधोलन क्यों नहीं करते हैं, उसमें करने कार है लब जिहाद करने का यह करेंगे जितने बड़े नेता भारती जंता पाड़ी देखो लाइंसे मैं नाम किस इक नहीं ले रहा हूं कि सब बड़े नेता हों कि दमान आपको मिल जाएंगे उसमें आंदोलन देश पर भी क्यों नहीं होता मेरा सवाल यह है तो हम तो महात्मा गांधिक मानने वाले हैं करने से पहले बोलने से पहले करने काम करके बताओ गांधी जी काते ना मेरा जीवानी मेरा संदेश है तो हम लोग उस प्रकार से नहीं है मतब परुप देश कुसल होते रहे हैं आपके लिए दुसरी और मेरे लिए दुसरा अभी कानून देख लीजिए टेनी मिसरा के लिए अलग है आम जंता के लिए लग क्या भूसन है बृष भूसन के लिए अलग और पहलवानों के लिए अलग कि यह नहीं चलना चाहिए आप सप्तम है सासन में है तो आप जो आप एक्षा आप दूसरों करते हैं वो आपको आपको बिहार वैसी होना चाहिए आप कह रहे हैं कि 36 गड़ में बीजेपी के पास कोई मुद्दा नहीं है जी हां क्या यही वज़ा है कि आप ये भी कहते हैं कि इडी की कारवाई इसलिए हो रही है वो इडी सकते हैं बदनाम कर सकते हैं लेकिन बूत में तो बहरती जंता-पार्डी के लोगों के जाना पड़ेगा ना मद्दाता के पास इसी जाना पड़ेगा यह इडी वाले दोनी जाएंगे एडी फोरो से चुनाओं नहीं लग सकते हैं और आपने परिवार की बात की आप यहां और कॉंग्रेस में इल्जाम लगता है कि कॉंग्रेस में राजनीती जो है वो परिवारों के सारे चलती है आपका परिवार भी आगे राजनीती में आएगा या नहीं आप यहां फुल स्टॉप करेंगे कांगरेस में केवल गांधी परवार पर ही परवारवात्व कारोप लगाते हैं लोग, बश्चत रात नाज सिंग की बेटा विधायक है, वसंदुरार राजेग बेटा भी राजनितीम है, परवार वाधी जेते रहे देश सिंधाजी का आप लेया है, लेया है न और एक को मं मंत्री बना दिया है, उत्तर प्रेश्स में हमारे पार्टी कितने ऐसे लोग है इस चात्रीज गर्म सिंग के बेटा सांसद बना तक नहीं बना था बली राम कसेफ के बेटा दो दो बेटा एक सांसद बना, एक मंत्री बना, 36 गर्म में आने कुदार अंदे सकता हूँ, तो ये परवार वाद के केवल आरोप लगाते हैं, वो केवल गांधी, इनके तकलीफ गांधी परवार से, इनको तकलीफ गांधी सब्द से, मैं किसान हो то मैरे बेटे, मैंने खेटी किसांची सीखा दिया है, उसे साधी कर दि, अब वो स्वतंत रहे, कि वो राजनीति महाया है, कि ना है, वो जाने, उसका काम जाने. अपने जो पारंपरी, धंदा है, खेटी, उसको मैंने सिखा दिया, वे इसकूल के समय से भेद दिया था खेत, पेरे एक ही लड़का है, तीन लड़कियां हैं, और सब अपने अपने जगाई इस्टेबलीस हैं, उसके बाद आगे क्या करना है, अपने जीवन के बारे में उनको निने लेने का हक है, होना चीज़ नहीं होना चीज़, कि वहला र पूछ लिया करो कि गाना कौन सा पसंद है, गाने के लिए नका करो, तो आजकल कौन सा गाना पसंद आ रहे हैं आपको, आजकल तो बढ़िया भजान सुने हम लोग करो, रमायन मौसा में, उपेश भगिल जी, यही अंदाज है जो आपको लोकप्रिया बनाता है, चाहे लेकिन जनता यहां देख रही है और समझ रही है, बाक्ती शुब कामना है आपको चुनाम के लिए, बहुत बहुत चुक्रिया, आप हमारे साथ यहां इसमंच पर आए झाल